आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, question है what is the process of smelting, give one example suitable also. ठीक है, हमें बताना है जो smelting प्रोसेस है वो क्या है, इसमें क्या होता है, और हमें एक सूटेबल एग्जाम्पल भी लेके उसे एक्सप्लेन करना है, राइट। तो हम smelting को डिफाइन करते हैं। इसमें बेसिकली होता क्या है, ये एक प्रोसेस है जो हीट अप्लाई करता है ओर में, जिससे कि, अ, जो बेस मेटल है वो एक्सट्रैक्ट हो जाता है। ठीक है, so it is a process of applying heat. ठीक है, एक तो सबसे पहले smelting में हीट अप्लाई होती है, अप्लाइंग हीट, और किस में अप्लाई होती है, ओर में अप्लाई करते हैं हम इसे। इन ऑर्डर टू एक्सट्रैक्ट, हम क्या करते हैं, एक्सट्रैक्ट करते हैं, to extract a base metal. अगर हमें बेस मेटल को एक्सट्रैक्ट करना है, निकालना है ओर में से, ठीक है, ये एक टाइप की एक्सट्रैक्टिव मेटलर्जी है। ठीक है, it is a type of extractive metallurgy. ठीक है, ये एक एक्सट्रैक्टिव मेटलर्जी का टाइप है, मेटलर्जी, करेक्ट। ये काफ़ी सारे मेटल्स को एक्सट्रैक्ट करने में काम आता है उनके ओर से। ठीक है, it is used to attract extract many metals, extract many metals from their ores, उनके ओर्स से काफ़ी सारे मेटल्स को एक्सट्रैक्ट करने के काम आता है ये। ठीक है, वो इंक्लूड करते हैं लाइक सिल्वर, आयरन एक्सट्रैक्ट करता है, कॉपर एक्सट्रैक्ट करता है, और काफ़ी सारे बेस मेटल्स को भी वो एक्सट्रैक्ट करता है, राइट। तो smelting प्रोसेस में होता क्या है कि यानी कि इस प्रोसेस में मेटल ऑक्साइड की रिडक्शन होती है। कोई भी मेटल ऑक्साइड है उसको हम कोई भी, अ, हीट, हीटिंग एजेंट या कम्बस्टिंग एजेंट अप्लाई करके हम उसको रिड्यूस करते हैं, और, अम, कोक, हम कोक यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, या कार्बन का कोई भी ओ, ओ, और यूज़ कर सकते हैं एज अ रिड्यूसिंग एजेंट, और हम मेटल को एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं, हमें मेटल मिल सकता है साथ में, और, अ, कोक का कोई भी ऑक्साइड जो है वो रिलीज़ हो जाता है। ठीक है, तो हम एग्जाम्पल लेके देखते हैं। एग्जाम्पल हो सकता है हमारे पास में फॉर एग्जाम्पल जिंक ऑक्साइड है। ठीक है, जिंक ऑक्साइड एक और है, हमें उसे एक्सट्रैक्ट करना है तो हम कार्बन यूज़ करेंगे, कोक यूज़ किया हमने, और जो हमारे पास मेटल एक्सट्रैक्ट होके आएगा वो होगा जिंक मेटल, साथ में कार्बन मोनोऑक्साइड गैस रिलीज हो जाएगी। ठीक है, तो हम क्या लिखेंगे, it is a method of reduction, ये रिडक्शन मेथड है। ठीक है, क्या करता है ये, तो जो रिडक्शन का मेथड होता है वो होता है किसी भी मेटल ऑक्साइड का हम रिडक्शन करते हैं, ठीक है, और यूज़ करते हैं कोक को, बाय यूजिंग कोक।
as a reducing agent और इसकी वजह से क्या होता है, ये जो प्रोसेस होती है इसको हम कहते हैं smelting, राइट। तो इसमें अगर जिंक ऑक्साइड प्लस कार्बन अगर हम लें तो माइनस फोर्टीन हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पे ये देगा जिंक प्लस में कार्बन मोनोऑक्साइड, राइट। ये होता है हमारे पास में correct answer. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।